हलो बच्चों, तो I hope सब अच्छे होंगे, सब की पढ़ाई चल रही होगी और जस्ट मैं देख रहा था कि जैसे EAC की नोटिफेकेशन आई है तो बहुत सारे लोग डिमोटिवेटेड हैं कि सब वेकेंसी कम है, कैसे करना है और बहुत सारे लोग पढ़ना ही नहीं चाहते हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है तो पेटा जस्ट एक छोटा सा पॉइंट है कि अगर आप अभी नहीं करोगे जो ऐसा भी वेकेंसी है, जो भी कंडिशन है, उसी कंडिशन को हमें maximize करना है, उसी में अपना best देना है अगर आप आज नहीं करेंगे, तो कल के लिए let's suppose आप market जाएंगे, market में आपका जो भी next generation होगा आप नेक्स जनरेशन आपसे बूलेगा, कि नहीं मुझे ये वाली चीज़ चाहिए, या मुझे ये वाली चीज़ चाहिए, तो आप उसको बूलोगे, कि नहीं sorry मैं इसको afford नहीं कर सकता तो अगर हम अभी serious नहीं हुए, और इसी के भरोसे बैठे रहे हैं, कि नहीं आपकेंसी काम है, मुझे पढ़ना नहीं है, तो जो है उसको पाओ, और अगर नहीं पाएंगे, तो कही न कहीं से हमें next generation को sorry बूलना पड़ेगा, कि मैंने अपनी life में उतनी मेहनत नहीं की, तो जरूरी है कि अभी से मेहनत करें, ताकि आपको next generation को sorry ना बूलना पड़े, okay, thank you.